महीना बड़े संघर्ष का, फिर भी लाभ प्राप्ति का। किसी समस्या से दूर भागना अर्थात बड़ी समस्या उत्पन्न करने जैसा होता है। सिंह राशि के स्वामी रविदेव इस महीने स्वयं नीच अवस्था में है, जिस कारण आपके लिए विभिन्न प्रकार की समस्याएं निर्माण होगी। उनसे दूर न भागते हुए आपने उनका सामना करना चाहिए, संघर्ष के लिए तैयार रहना चाहिए। नमस्कार, मैं astroguruma drjyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमी एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम नवंबर 2022 महीने के राशिफल को समझ रहे हैं। उसमें आज हम सिंह राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का शास्त्रोक्त विश्लेषण करेंगे। साथ ही वीडियो के अंत में आपको इस महीने करने वाले विशेष उपाय बताऊंगी। वीडियो अंत तक देखें। व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो राशि स्वामी की स्थिति को देखना आवश्यक होता है। सिंह राशि के स्वामी रविदेव तृतीय स्थान में जाकर नीच हुए हैं। आपके तृतीय स्थान में तृतीयेश विराजमान होने के कारण रविदेव का वहाँ नीच भंग हुआ है, लेकिन तृतीयेश को स्वयं उन्होंने खुद ही अस्त किया है। कुल मिलाकर विचार करें तो सिंह जातक इस महीने कर्म करने की अपेक्षा उसे टालने का अधिक प्रयास करेंगे। यहाँ तक कि कर्म को टालना कैसे उचित है यह सिद्ध करने का भी आप प्रयास करेंगे, क्योंकि तृतीय स्थान में बुध, शुक्र, केतु और रवि देव विराजमान है, जिस कारण यह प्रभाव आप पर विशेष रूप से महीने के प्रथम पखवाड़े में होगा, लेकिन दूसरे पखवाड़े में बदलाव दिखाई देगा। सिंह जातक अपनी माता के लिए, अपने परिवार के लिए हार्डवर्क करने का प्रयास करेंगे। वास्तु के लिए भी आप हार्डवर्क करने का प्रयास करेंगे। आपके लिए वास्तु के योग निर्माण होंगे। धन, परिवार, वाणी की दृष्टि से विचार करें तो सिंह राशि के लिए बुध ग्रह की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि बुध ग्रह आपके धनेश के साथ लाभेश भी है। धन और लाभ के दो महत्वपूर्ण विभाग बुध ग्रह के पास होने के कारण सिंह राशि के लिए उनका महत्व बढ़ जाता है। बुध मित्र ग्रह की राशि में विराजमान है, जिस कारण वह भले ही शुभ स्थिति में हो, लेकिन 13 नवंबर को वह चतुर्थ स्थान अर्थात शत्रु ग्रह की वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे।
संक्षेप में महीने का प्रथम पखवाड़ा सिंह राशि के लिए पारिवारिक दृष्टि से लाभकारी रहेगा, पारिवारिक सौख्य प्राप्त होगा, धन लाभ होगा, वाणी से लोगों के मन को जीतना, ऐसे शुभ प्रभाव आपको इस अवधि में प्राप्त होंगे, उनका पूरा उपयोग कीजिए। पराक्रम परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो सिंह जातकों के लिए यह महीना थोड़ा संघर्ष का रहेगा, क्योंकि परिश्रम करने की अपेक्षा उसे टालने का आप प्रयास करेंगे। वैसी मानसिकता आप में विकसित होगी। परिश्रम न करते हुए समय कैसे निकाला जाए इसका आप विचार करेंगे, लेकिन बाद में आपको पश्चाताप होगा कि अपना समय व्यर्थ गया है, उसके अपेक्षा हम कोई कार्य कर सकते थे। इस बात को आगे पहले ही ध्यान में लेते हुए आपने इस महीने अधिकतम परिश्रम करना चाहिए, वह आपके लिए लाभकारी रहेगा। वास्तु वाहन भूमि सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो कुंडली के चतुर्थेश की स्थिति को देखना आवश्यक होता है। सिंह राशि के चतुर्थेश लाभ स्थान में और शत्रु ग्रह की राशि में विराजमान है। उसके बाद वह वक्री अवस्था में तेरह नवंबर को दशम स्थान में प्रवेश करेंगे, लेकिन वह भी उनके शत्रु ग्रह की राशि आती है। परिणाम स्वरूप कुल मिलाकर वास्तु वाहन के दृष्टि से आपके लिए शुभ योग निर्माण होंगे ऐसा हम नहीं कह सकते, लेकिन वास्तु वाहन लेने की तीव्र इच्छा आपके मन में निर्माण होगी, क्योंकि इस महीने रवि, बुध और शुक्र ऐसे तीन ग्रह आपके चतुर्थ स्थान में प्रवेश करेंगे। साथ ही उन पर दशम स्थान से चतुर्थेश की दृष्टि भी होगी, जिस कारण वास्तु वाहन लेने की तीव्र इच्छा आपके मन में निर्माण होगी, लेकिन इस अवधि में किसी भी प्रकार की जल्दबाजी न करें। शिक्षा एवं इष्टदेव के सहयोग की दृष्टि से विचार करें तो आपके पंचमेश गुरु महाराज अष्टम स्थान में विराजमान है। महत्वपूर्ण बात है कि वह अपनी वे अपनी जल तत्व की राशि में विराजमान है। शिक्षा के कारक गुरु महाराज स्वराशि में होने के कारण जो जातक इंश्योरेंस क्षेत्र में पढ़ाई कर रहे हैं, इंजीनियरिंग अनुसंधान क्षेत्र में पढ़ाई कर रहे हैं या किसी धार्मिक विषय के संदर्भ में आपकी पढ़ाई शुरू है, तो इस महीने आपको बड़ी सफलता प्राप्त हो सकती है। इसीलिए आपने इस शुभदायी अवधि का पूरा उपयोग करना चाहिए, क्योंकि शिक्षा या अध्ययन में जो उन्नति होती है वह दीर्घकालीन लाभ प्रदान करती है। यह मुख्य रूप से ध्यान में लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel.
और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो सिंह जातकों के लिए यह महीना संघर्ष का, परेशानी का हो सकता है, क्योंकि स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं का आपको सामना करना पड़ सकता है। विशेष रूप से पीठ दर्द या गले से संबंधित कोई समस्या निर्माण हो सकती है, इसलिए अपने स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखना आपके लिए आवश्यक रहेगा। योग, प्राणायाम, ध्यान जैसी चीज़ें आपने करनी चाहिए, उसके आपको शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। जो जातक प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें इस अवधि में बड़ी सफलता प्राप्त होगी। इस महीने यदि आपकी परीक्षा हो तो उसमें भी आपको सफलता प्राप्त हो सकती है, अन्यथा अभी जो आप अध्ययन कर रहे हो उस पर ही भविष्य में होने वाली परीक्षा में प्रश्न पूछे जाएंगे। अर्थात इस अवधि में अधिक अध्ययन करना आपके लिए लाभकारी रहेगा, यह बात ध्यान में लीजिए। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो सिंह जातकों के लिए इन दोनों मोर्चों पर यह महीना लाभकारी सिद्ध होगा। फिर भी व्यावसायिक जातकों को कहीं न कहीं संघर्ष का सामना करना पड़ेगा। हर चीज के लिए अधिक परिश्रम करने पड़ेंगे। उसमें आपकी मानसिकता इस महीने परिश्रम न करने के होने के कारण कहीं न कहीं कार्य में विलंब हो सकता है। उस तुलना में नौकरी करने वाले सिंह जातकों के लिए यह शुभ स्थिति रहेगी। उनके कार्य की दिशा उचित रहेगी। महत्वपूर्ण बात है कि उन्हें काम से समाधान मिलेगा। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो इस महीने सिंह जातकों के लिए अधिक शुभ संकेत निर्माण होने वाले हैं, क्योंकि आपके राशि स्वामी स्वयं नीच अवस्था में है। राशि स्वामी की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि राशि स्वामी जातक स्वयं होता है। राशि स्वामी से मन देखा जाता है। मन प्रसन्न हो तो आप विपरीत स्थिति में भी प्रसन्नता से जीवन व्यतीत कर सकते हैं, लेकिन मन ना प्रसन्न हो तो किसी भी शुभ संकेत का पूर्ण लाभ प्राप्त नहीं हो सकता। एक बात और है कि सिंह जातक इस महीने यदि सूर्यदेव की आराधना करते हैं तो उसके दुष्परिणाम निश्चित रूप से कम होंगे। आपके शुभ संकेत कार्य करने लगेंगे। इसीलिए इस महीने सूर्यदेव की आराधना करने की सलाह आपको दी जाती है। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो कुंडली में कर्मेश की स्थिति को देखना आवश्यक है। सिंह राशि के कर्मेश शुक्र अपनी ही तुला राशि में अस्त है। उसके बाद वे शत्रु ग्रह की राशि में प्रवेश करेंगे। परिणाम स्वरूप इस महीने शुक्र का प्रभाव थोड़ा नकारात्मक रहेगा, जिसका प्रभाव आपके कर्मों पर पड़ेगा। परिश्रम एवं कर्म करने की अपेक्षा उसे टाल, टालना आप अधिक प्रयास करेंगे। इसीलिए कर्मों पर पूरा ध्यान रखना आपके लिए लाभकारी है।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की
शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना सिंह जातकों के लिए बड़ा लाभकारी सिद्ध होगा। महत्वपूर्ण बात है कि अन्य सभी दृष्टियों से भले ही नकारात्मक स्थिति हो, लेकिन लाभ आपको निश्चित रूप से मिलेगा। एक तो आपके लाभ स्थान में मंगल ग्रह विराजमान है, जो आपके राशि के लिए राजयोग कारक माना जाता है। लाभेश के साथ उसका नवपंचम योग हो रहा है, जिस कारण बुध मंगल नवपंचम योग, शुक्र मंगल नवपंचम योग, रवि मंगल नवपंचम योग, रवि राहु लाभ योग, ऐसे कई शुभ योग कुंडली में निर्माण होने के कारण लाभ के भरपूर अवसर आपको प्राप्त होंगे। उनका उपयोग कीजिए ताकि अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो सिंह जातकों को इस महीने सबसे बड़ा खर्च यात्रा पर होगा। उसके बाद नौकरी पर, पढ़ाई पर, स्वास्थ्य पर भी आपका कुछ खर्च हो सकता है। इसीलिए सिंह जातकों ने वैसी योजना बनाकर रखनी चाहिए। जो सिंह जातक विदेश में है उन्हें कर्तृत्व के शुभ अवसर प्राप्त होंगे, अर्थात उन्हें भी हार्ड वर्क करना पड़ेगा, जो करने की उनकी इच्छा नहीं होगी, लेकिन नौकरी में होने के कारण उन्हें वह करना ही पड़ेगा और उन्होंने वह करना चाहिए। हर सुबह एक नया दिन प्रकट होता है, उसके बाद रात होती है, अर्थात दिन के बाद रात और रात के बाद दिन। यह प्रकृति का चक्र है। यह चक्र मनुष्य जीवन पर लागू है। फलस्वरूप हर दिन हर किसी के लिए एक जैसा या समान नहीं होता। कुछ दिन शुभ, कुछ दिन अशुभ या तनावपूर्ण होते हैं। इस दृष्टि से सिंह राशि के लिए छः, सोलह और पच्चीस यह दिन शुभ रहेंगे, तो नौ, अठारह और सत्ताईस यह दिन अशुभ, तनावपूर्ण तथा संघर्ष से भरे रहेंगे। इसी को ध्यान में रखते हुए कार्यों की योजना बनाइए। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे-छोटे और बड़ा परिणाम करने वाले उपायों को बताया गया है। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार इस महीने के उपायों का विचार करें तो नवंबर महीने के ग्रह स्थिति को देखते हुए थोड़े अलग उपाय मैं आपको बताती हूँ। रामचरितमानस में कुछ ऐसे दोहे हैं जो हमारे जीवन के लिए, जीवन के प्रश्नों के लिए, इच्छा पूर्ति के लिए, भय नष्ट करने के लिए, बीमारी दूर करने के लिए, अर्थ प्राप्ति के लिए, शिक्षा के लिए उपयुक्त माने जाते हैं। यह सब दोहे यदि मैं आपको दूँ तो वे आपको काफ़ी कठिन लगेंगे, इसीलिए राशि के अनुसार एक एक दोहा देती हूँ। लेकिन यदि आप अन्य राशियों के भी दोहे पठन करते हो तो चलेगा।
इस दोहे का पठन पहले दिन 108 बार करना है, उसके बाद प्रतिदिन कम से कम 11 बार आपको पठन करना है, क्योंकि नवंबर महीने में कई ग्रहों का गोचर बदलने वाला है। इसीलिए ग्रहों की तुलना में प्रभु श्री राम जी के दोहे का जब हम पठन करते हैं तो उसके शुभ परिणाम प्राप्त होते हैं। प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से हमारे संकट कम होंगे। उस अनुसार सिंह जातकों के लिए राजीव नयन धरे धनुसायक, भगत विपति भंजन सुखदायक। राजीव नयन धरे धनुसायक, भगत विपति भंजन सुखदायक, यह दोहा सूचित किया जाता है। जैसा मैंने पहले भी कहा, उस पद्धति के अनुसार पठन करें, उसके आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए यह महीना कैसा रहेगा, इसलिए हमने 12 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। अगर पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में लिखिए जय ज्योतिष। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।